बनाएं कुछ ऐसा जिससे के पेड भर जाएं तो आईए चलिए हम लोग बनाते हैं यहां पर हमने लिया है दो अंडे और अब हम यहां पर डालेंगे बारीक कटी हुई प्यास बारीक कटी हुई टमाटर आप सबसी आपने हिसाब से भी ले सकते हैं और अब हम डालेंगे यहां पर बिलकुल महीन कटी हुई धनिया दो अरी मर्चे मैंने बारीक कटी हुई ली हुई है बिलकुल बारीक काटना है आपको सारी सबसियां ताकि आपके अच्छे से मिक्स हो जाए यहापे हमने दो लैस्वन के पीस लिए हुए है अब हम इसमें डालेंगे जीरा हाफ टेबल स्पुनिया आपके हमने जीरा लिया था काली मिर्च का पाउडर ऑप्शनल है अब हम यहापे लाल मिर्च का पाउडर डाल रहे हैं आप अपने टेस्ट की अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं और नमा का मोस्ट इंग्रीडियन्ट है इसको तो ज़रूर डालिएगा और चली फलाग हमने यहापे लिया है आप को पास हो तो डाल लें वहाद कोई बात नहीं आप्शंल है इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लेना है हम भ्रेट ले लिए हैस स्लाइस को ले हमने इसामिख्टर में अलट पलट करना अबिलकुल भी बस अलट पलट करना है पैनल ले लेंगे उसमें बटर डाला हुआ है बटर को जोए श्प्रिट कर लेंगे आप बटर की जगा घी ले सकते हैं रिफाइंड ओयल ले सकते हैं अब हम इसमें जो मेरा डिप किया हुआ ब्रेट की पीस थे अब हम उसको इसमें रख देंगे और दोनों साइट अच्छे से पका लेंगे और जो भी हमारा बेटर था उसको हम इसके ओपर स्प्रेट कर देंगे थोड़ा सा यहां पर आप देख सकते हैं हमारा नाष्टा बनके रेडी हो चुका है बहुत ही जटपड बनने वाला नाष्टा है दो मृट में बन जाता है आप इसको ना अपने सबजी डाले भी इसको बना सकते हो सिफ अंडे में नमक डाल के इसको फेट लो ब्रेट को अलट पलट कर लो तो भी यह काफी डेस्टी बन जाता है यह हमने यह इसलिए हमने इतनी सारी सबजी डाली ता कि अगर आपका पेट खाली होना तो बहुत अच्छे जबर ज़िए झाल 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 झाल, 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 झाल.